हेलो खमागिनी हुकुम, आप सभी का स्वागत है। तो हमारा माउंट आबू को एक्सप्लोर करना जारी था। तो माउंट आबू के ही पास में sirohi ज़िले के यहाँ पर हम आज जा रहे हैं pavapuri. Pavapuri माउंट आबू की पहाड़ियों के नीचे चंद्रावती नगर और मीरपुर के निकट आबू गोड़ में विशाल श्री नूतन pavapuri तीर्थ धाम जिनालय का निर्माण हुआ। इस मंदिर का निर्माण केपी संघवी चैरिटेबल ट्रस्ट द्वारा कराया गया था। यह मंदिर sirohi जिला मुख्यालय से 22 किलोमीटर sirohi मंडार डीसा राजमार्ग पर स्थित है। इसका एड्रेस मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाके उसको चेक कर लीजिए। pavapuri का जैन मंदिर पशुपालन भी किया जाता है। जैन धर्म की नींव अहिंसा है और आप सभी जानते ही होंगे महावीर स्वामी अहिंसा के प्रतीक भी माने जाते हैं। यह लगभग 250 एकड़ में फैला हुआ है। 30 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे में इस मंदिर का निर्माण कार्य प्रारंभ हुआ था और इस मंदिर को बनने में ढाई साल का वक्त लगा था। 400 कारीगर इसमें रोज कार्य किया करते थे। और जब आप इस मंदिर को बाहर से देखते हैं तो बाहर जो पत्थर लगे हैं वो बंसी पहाड़पुर के पत्थर हैं और अंदर मकराना संगमरमर का पत्थर लगाया गया है। इस गुलाबी पत्थर को जैन तीर्थ का मंदिर प्राकृतिक वातावरण देता है और यहाँ एक गौशाला भी है। इस तीर्थधाम की मुख्य द्वार पर बेहद ही खूबसूरत बनाया गया है। जैसा कि जैन धर्म अहिंसा परमो धर्म है, उसी कारण द्वार पर मधुमक्खी के छत्ते लगे होने के बावजूद उसे तोड़ा नहीं गया। उन्हें आज भी ऐसे के ऐसे ही रखा गया है। कोविड के कारण द्वार पे ही सैनिटाइज करने के लिए काफ़ी चीज़ें उपलब्ध कराई गई। हाथों को सैनिटाइज करने के बाद ही अंदर जाने की अनुमति थी। pavapuri तीर्थधाम मंदिर के मूल नायक की मूर्ति उनहत्तर इंच की श्री संकेश्वर पार्श्वनाथ की है। मंदिर की बाहरी दीवारों पर उभरी हाथियों की आकृतियाँ, घोड़ों की आकृतियाँ, यक्ष यक्षी देवी देवताओं की आकृतियाँ बेहद ही रमणीय है। इस तीर्थ भूमि का नामकरण पावड़ा कृषि भूमि के नाम से हुआ। pavapuri की इस धरा को जैन धर्म के संत साध्वी साधियों के निरंतर आना जाना रहता ही है। साथ ही देश विदेश के दर्शनार्थी भी यहाँ आते हैं। उनके उपाश्रय और धर्मशालाओं का निर्माण यहाँ किया गया है। आए दर्शनार्थियों के लिए भोजनालय की अच्छी व्यवस्था की गई है। यहाँ का भोजनालय तेरह हजार वर्ग फीट में बनाया गया है, जहाँ पर साफ सफाई का बहुत ख्याल रखा जाता है। साथ ही यहाँ पर एक साथ बैठकर कई लोग खाना खा सकते हैं। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात तो यह है कि यहाँ पर जो सब्जियाँ उपलब्ध होती है, यहाँ के कृषि करके उगाई जाती है। pavapuri के प्रांगण में जल मंदिर में यहाँ चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी की एक प्रतिमा है, जिसका निर्माण 2009 में हुआ। यह मंदिर बिहार के pavapuri की याद दिलाता है। महावीर स्वामी की यहाँ एक सोने की साढ़े तीन किलोग्राम की मूर्ति भी स्थापित की गई है। साथ ही यहाँ पर केपी संघवी परिवार के भगवान श्रीमन भगवान आचार्य कलापूर्ण सुरवेश्वर महाराज साहिब की भी मूर्ति यहाँ पे दिखाई दे जाती है। pavapuri धाम की हरियाली आंखों को देखने में बेहद खूबसूरत लगती है। यहाँ लगभग एक लाख दस हजार पेड़ लगाए गए हैं। सबसे रोमांचक बात तो यह है, यहाँ पर ग्रह नक्षत्र वाटिका में ग्रह के नक्षत्रों के अनुसार पेड़ लगाए गए हैं। यहाँ पे एक महाराणा प्रताप की प्रतिमा भी है और उसी के पास में कला संग्रहालय बनाया हुआ है। कला संग्रहालय केपी संघवी आर्ट गैलरी के नाम से है। कला प्रेमियों के लिए यहाँ पर एक आकर्षक आर्ट गैलरी है जिसमें 108 अद्भुत पेंटिंग बनी है, जिसका किसी न किसी रूप से जैन धर्म से संबंध है। हमारी भारतीय संस्कृति में गाय की तुलना माता के रूप में की गई है। पावापुरी तीर्थ धाम एवं जीव मैत्री धाम में पशुपालन किया जाता है। इस मंदिर का निर्माण शुरुआती दौर में सौ पशुओं के पालन के लिए किया गया, लेकिन आज हजारों की संख्या में यहाँ पशु पक्षी रहते हैं और यहाँ पर बायोगैस का निर्माण भी किया जाता है। पशुपालन के स्वास्थ्य के लिए भी यहाँ पर डॉक्टर, कंपाउंडर आदि की सुविधा दी गई है। पर कल्प वृक्ष का पेड़ भी स्थित है जो भोजनालय के पास में है। मेरा पर्सनल व्यू है, आपको यहाँ घूमने आना चाहिए। यहाँ का गार्डन भी काफ़ी अच्छा है। पेड़ पौधे में एक, जैसे मैंने बताया, एक लाख पेड़ पौधे यहाँ पे लगाए गए हैं, उससे भी कहीं ज़्यादा। और साथ ही यहाँ पर खाने में भी साफ़ सफाई बहुत रखी जाती है और यहीं की उगाई सब्जियों को यूज़ किया जाता है। और यहाँ के टेंपल भी बहुत इंटरेस्टिंग है, उनका आर्किटेक्चर भी काफ़ी अच्छा है और यहाँ पर और काफ़ी शांति है, तो आप अपने वेकेशन वगैरह में यहाँ पे आ सकते हैं और आपकी छुट्टियाँ काफ़ी अच्छी होगी। आप यहाँ आना चाहते हैं तो आप बस वगैरह से आसानी से आ सकते हैं, पर्सनल विकल्प करके आ सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कर देना और आपको मेरा वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो बनी रहिए मेरे साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।